हेलो बोस्तो मैं आपको अपना वद्ध और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्रैड स्टुडियोज की एक और नई पेशकस में कौन होगा धूम फोर का चोर धूम सीरीज भारतिय फिल्मों की सबसे सफल फिल्म सीरीज में से एक है अगर सलमान की दवन फिल्मों को एक तरफ कर दिया जाए तो शायद ही कोई ऐसी फिल्म की सीरीज दिखती है जो धूम के वरावर हिट रही हो जहां पहली धूम में जोन अब्रायम ने हसीनाओं के दिलों को जीता था तो वहीं धूम 2 के माध्यम से रितिक रोशन ने हसीनाओं के होश उड़ा दिये थे और धूम 3 की कमाई तो आप जानते ही हैं जिस तरह से आमिर ने बॉक्स आफिस पर तबाई मचाई थी उसका कहना ही क्या है धूम 3 के बाद लोगों को बस एक ही ऐलाम का इंतिजार था कि यसरास प्रोडक्शन धूम 4 के लिए किस कलाकार को साइन करने वाला है जब यसरास की तरफ से साल 2015 में ट्विटर पर धूम रिलोडेड नाम का वीडियो पोस्ट किया गया था तब ये चर्चा और भी तेज हो गई थी इसके बाद कई कलाकारों के नाम फिल्म के लिए सामने आए किसी निकाई शारुख खान फिल्म में होंगे तो किसी का कहना था कि सलमान खान चोर बनकर अभिशेग को छकाएंगे एक बार तो मीडिया में ये खबरें तक आएगी दूम फोर में अब शेक का पता ही साफ हो गया है और उनकी जगर रन्मीर सिंग लेंगे लेकिन किसी भी खबर पर यश्राज की तरफ से कोई महड नहीं लगी थी हो सकता है कि इसमें सलमान खानों हो सकता है कि शारुक खानों और यहां तक हो सकता है कि आमिर खान भी और यहां तक की अक्षे कुमार भी या एक बार फिर से जोन अबरहम या रितिक रोशन तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि दूम फोर में कौन होना चाहिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूलें and don't forget to press the bell icon for more update and notifications झालिए लाइक झालिए झालिए आपका